और जो नरेंद्र मोदी के साथ खड़े नहीं होंगे वो देशद्रोही कहलाएंगे।
अगर आप राहुल गांधी के साथ खड़े हैं तो देशद्रोही कहलाएंगे। अगर आप akhilesh yadav के साथ खड़े हैं तो भी आप देशद्रोही माने जाएंगे। अगर आप तेजस्वी यादव, ममता बनर्जी, मायावती, केजरीवाल, उद्धव या शरद पवार और भी तमाम विपक्षी पार्टियों के साथ खड़े हैं तो भी आप देशद्रोही होने से बच नहीं पाएंगे। ये हम नहीं कह रहे हैं, बत्तीस साल पुराने कांग्रेसी और हाल में हृदय बदलकर कांग्रेस विरोधी बने आचार्य जी ने चुनावी मौसम में आदेश सुना दिया है। आप भी सुन लीजिए।
इस चुनाव में जो भी लोग इस देश को प्यार करते हैं वो सब के सब नरेंद्र मोदी के साथ खड़े नजर आएंगे और जो नरेंद्र मोदी के साथ खड़े नहीं होंगे वो देशद्रोही कहलाएंगे।
देशद्रोह जैसा संगीन गुनाह किसे कहते हैं, इसके भी पन्ने अपने कानून की किताबों से मिटा चुके हैं, क्योंकि आपके इस बयान से तो वो भी इत्तेफाक नहीं रखेंगे जिनके लिए आपने समूचे विपक्ष और विपक्षी वोटरों को देशद्रोही बना डाला है। आचार्य जी, किसी भी लोकतांत्रिक देश में चुनाव होते हैं, जीत और हार सीटों से तय होते हैं। जनता का वोट प्रतिशत सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों के हक में आता है, कहीं कम कहीं ज्यादा। सुनिए पिछले दो आम चुनावों के नतीजे। सत्रहवीं लोकसभा के गठन के लिए ग्यारह अप्रैल से उन्नीस मई दो हज़ार उन्नीस के बीच सात चरणों में चुनाव हुए थे। BJP का वोट प्रतिशत सैंतीस दशमलव चार तीन फीसदी था और एन डी ए का पैंतालीस फीसदी। इसी चुनाव में कांग्रेस का वोट प्रतिशत उन्नीस दशमलव पांच एक फीसदी जबकि यू पी ए का छब्बीस फीसदी था। अब दो हज़ार चौदह के चुनाव का परिणाम भी जान लीजिए। सोलहवीं लोकसभा के लिए सात अप्रैल से बारह मई दो हज़ार चौदह तक नौ चरणों में चुनाव हुए थे। BJP को इकतीस फीसदी वोट मिले जबकि एन डी ए का संयुक्त वोट शेयर अड़तीस दशमलव पांच फीसदी था, जबकि कांग्रेस को उन्नीस दशमलव तीन फीसदी वोट मिले थे। बताना ये जरूरी था कि देश में जब भी चुनाव हुए हैं, सत्ता पक्ष के साथ साथ विपक्ष भी मजबूती के साथ खड़ा रहा है। कहा भी जाता है कि स्वस्थ लोकतंत्र के लिए विपक्ष का मजबूत होना जरूरी है। तो फिर भला आपने किस आधार पर यह फरमान सुना दिया कि जो नरेंद्र मोदी के साथ नहीं वो देशद्रोही?
और जो नरेंद्र मोदी के साथ खड़े नहीं होंगे वो देशद्रोही कहलाएंगे।
आचार्य जी इसी बयान के अगले हिस्से में राम मंदिर को लेकर राहुल गांधी की एक मीटिंग का जिक्र कर रहे हैं। दावा है कि राहुल गांधी ने इस मीटिंग में कहा था कि हमारी सरकार आई तो सुपर पावर कमेटी बनाकर राम मंदिर के फैसले को पलट देंगे।
मैं कांग्रेस में बत्तीस साल से भी ज्यादा समय मेरा बीता है। जब राम मंदिर का फैसला आया, राम मंदिर बनना शुरू हुआ, उसके बाद राहुल गांधी जी ने अपने नजदीकी लोगों की एक बैठक में अमेरिका के रहने वाले अपने एक शुभचिंतक के कहने पर, इशारे पर, सलाह पर यह बात कही थी कि अगर हमारी सरकार बनती है तो हम सुपर पावर कमीशन बना करके राम मंदिर के फैसले को पलट देंगे। उन्होंने ये भी कहा था, जिस तरह शाहबानो का फैसला राजीव गांधी जी ने पलटा था, तीन तलाक के मुद्दे को लेकर के शाहबानो का फैसला, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था उसको बदल दिया गया था। तो जब शाहबानो का फैसला बदला जा सकता है तो राम मंदिर का फैसला क्यों नहीं बदला जा सकता है?
पूर्व कांग्रेसी आचार्य प्रमोद कृष्णम जिस मीटिंग का जिक्र कर रहे हैं उसकी सच्चाई तो खुद राहुल गांधी या उस मीटिंग में मौजूद लोग ही सामने ला सकते हैं, लेकिन समूचे विपक्ष और विपक्षी वोटरों को महज मोदी के नाम पर देशद्रोही बताने का जो संगीन गुनाह प्रमोद कृष्णम चुनावी मौसम में कर रहे हैं, क्या इसका संज्ञान चुनाव आयोग लेगा?
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।